ऐसा रसीला दानेदार, खाते ही बस मुंह में जाके घुल जाने वाला ऐसा मूंग दाल का हलवा जिसको आप बना सकते हैं सिर्फ और सिर्फ दस मिनट के अंदर। ना दाल भिगोने की झंझट, ना ही दाल को घंटों कढ़ाई में भूनने की मेहनत। झटपट से बनाइए, फटाफट खाइए। इतनी आसान रेसिपी एक बार बना लीजिए, पूरे चार महीने तक स्टोर कर लीजिए। कैसे बनाना है, कैसे स्टोर करना है, चलिए वीडियो को देख लेते हैं। तो आज का instant moong dal का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है एक कप पीली वाली दाल बिना छिलके वाली, जो कि आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी। मैंने यहाँ पे एक कप ली है, नाप से कहें दो सौ ग्राम है। ये देखिए इस तरह से। अब दाल को हम क्या करेंगे, पहले वॉश करेंगे। तो निकाल लेते हैं बाउल के अंदर, पानी डाल देंगे साफ और हाथों से रब करते हुए दाल को पहले हम धो लेंगे ताकि जो गंदगी हो, मिट्टी हो, निकल जाए। दाल को एक पानी से धोने के बाद में देखिए पानी कितना गंदा हो गया है, इस पानी को हटा देंगे और ऐसे ही हम दो पानी से दाल को पहले और धो लेते हैं। दाल को तीन पानी से धो लिया था मैंने, फिर छन्नी फैला दिया है ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी हो दाल के अंदर वो निकल जाए और दाल हमारी हल्की सी ड्राई हो जाए। तो लगभग दो से तीन मिनट के लिए दाल को हम ऐसे छोड़ देंगे छन्नी के ऊपर ताकि दाल जो है हल्की सी ड्राई सी हो जाए। तो यहाँ पे दाल को छन्नी पड़े हुए तीन मिनट हो चुके हैं। तीन मिनट के बाद देखिए दाल कितनी अच्छे से ड्राई सी हो गई है, जितना भी एक्स्ट्रा पानी निकल गया है। ये देखिए एकदम परफेक्ट खिली खिली दाल बनके तैयार हो गई हमारी। दाल का जितना एक्स्ट्रा पानी है निकाल दीजिएगा, दाल को हल्की सी हवा लगने दीजिएगा। उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ इसको बनाने के लिए। तो गैस पर रखेंगे पैन या कढ़ाई, इसमें ऐड कर देंगे हम एक चम्मच देसी घी। गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और घी को हमें गर्म नहीं करना, सिंपली बस मेल्ट करना है। जब घी मेल्ट हो जाएगा हल्का सा, फिर इसमें ऐड कर देंगे हम अपनी धुली हुई दाल। ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम को लो ही रखिएगा और बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए दाल को हमें सेकना है ताकि दाल जो है अंदर तक करारी सी हो जाए। अगर गलती से दाल के अंदर मॉइस्चर रह गया, आप जल्दी से सेक दिया, ऊपर दाल काली हो गई, मतलब जल गई ऊपर से, फिर हलवा ख़राब हो जाएगा। तो लगातार चलाते जाइए, लो फ्लेम पे भूनिएगा ताकि अंदर तक दाल जो है क्रिस्पी सी हो जाए। दाल को लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए सात से आठ मिनट तो हो गए हैं। दाल को बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे भूनिएगा ताकि दाल जो है अंदर तक क्रिस्पी सी हो जाए। दाल सिक गई, करारी सी हो गई है। लेकिन चेक कैसे करें कि दाल जो है क्रिस्पी सी हो गई है। एक दाल ले लीजिए, हल्का ठंडा कर लीजिए, दाल पे रख के दबाइए, फट से टूट जा रही है, मतलब दाल क्रिस्पी सी हो गई है। हल्का मॉइस्चर होगा तो और सेक लीजिएगा। तो यहाँ पे दाल सिक गई है, गैस को बंद कर देंगे। क्रिस्पी सी हो गई दाल हमारी। अब दाल को हम क्या करेंगे, पहले हल्का ठंडा कर लेंगे। दाल ठंडी होने के बाद में इसको हम ग्राइंड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया मिक्सी का जार, जार हम इतना सूखा यूज़ करेंगे।
दाल को डाल देंगे और दाल को हमें ऐसा नहीं ग्राइंड करना कि एकदम फाइन पाउडर बनाना है। दाल को हम हल्का दरदरा ही पीसेंगे, जैसे मोटा बेसन होता है लड्डू बनाने के लिए, बिल्कुल वैसे ही हल्का दरदरा सा। और ये देखिए मैंने यहाँ दाल को ग्राइंड कर लिया है। पीसना कैसे है, दाल को पीसिए, हल्का सा मिला दीजिए स्पून से ताकि दाल सारी एक समान पिसे। लगातार चलाएंगे ना तो क्या होगा, दाल का पाउडर बन जाएगा, वो हमें नहीं चाहिए। दाल को हल्का दरदरा रखना है, जैसे मोटा बेसन होता है बिल्कुल वैसे ही। अब बनाएंगे हम दाल का प्रीमिक्स, जिसे हम बनाएंगे instant moong dal का हलवा। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम मिठास के लिए चीनी। तो मैंने यहाँ पे सेम कप के नाप से एक कप पिसी हुई चीनी ली है। एक कप मूंग की दाल के लिए एक कप चीनी एकदम परफेक्ट रहती है। मीठा बहुत पसंद करते हैं फ्रेंड, तो चीनी क्वांटिटी को बढ़ा लीजिएगा, लेकिन एक कप चीनी एकदम परफेक्ट रहेगी। अब मूंग दाल के हलवे को और टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप मिल्क पाउडर, ताकि हमारे हलवे के अंदर एकदम मावे जैसे टेक्सचर आ जाए। और साथ में डाल देंगे मन चाहे ड्राई फ्रूट जो आपको पसंद हो डाल दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच काजू खुले हुए, साथ में ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच रफली कटा हुआ बादाम, दो चम्मच रफली कटा हुआ पिस्ता और एक चम्मच जाएगी इसमें चिरौंजी। जो ड्राई फ्रूट खाते हैं वो डाल दीजिएगा। साथ में ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए आधी चम्मच इलायची पाउडर। और मेरे पास रखा है केसर, तो डाल देंगे थोड़ा केसर के धागे, इससे काफ़ी अच्छा हलवे में कलर आएगा, फ्लेवर आएगा। लेकिन ना स्किप भी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे ताकि सारे जो फ्लेवर्स है एक समान हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये जो हलवा होता है ये बहुत बहुत टेस्टी बनता है। ऐसा नहीं प्रीमिक्स से बना हुआ है इतना टेस्टी नहीं बनेगा, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही आसानी से बनता है, बहुत बहुत टेस्टी बनता है। एक बार बना लीजिए, पूरे तीन से चार महीने ख़राब नहीं होगा। एयर टाइट डब्बे में रखिए, आराम से चलता है। और इसी प्रीमिक्स के साथ मैं आपको भी फटाफट हलवा बना के दिखाऊंगी। प्रीमिक्स रखा हुआ है तो देखिए कितनी आसानी से हलवा बन के तैयार हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आई हो फ्रेंड, तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करिएगा, ढेर सारा लाइक करिएगा, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, किस सिटीज़ देख रहे हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे हमारा प्रीमिक्स बनके तैयार हो गया है। एक बार बना लीजिए, पूरे चार महीने तक ख़राब नहीं होता है। अब चलते हैं इसको बनाने के लिए, कैसे बनाते हैं इस प्रीमिक्स से हम मूंग दाल का बहुत बहुत टेस्टी सा हलवा। तो गैस पर रखा है मैंने सेम पैन, इसमें ऐड कर देंगे हम देसी घी। तो मैंने यहाँ पे लिया है तीन बड़े चम्मच देसी घी। सर्दियों का मौसम है फ्रेंड, घी जम जाता है, तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच लिया है। अगर आप मेल्ट किया हुआ घी लेना है तो चार से पाँच चम्मच लीजिएगा। घी को हमें सिंपली मेल्ट करना है बस। जब घी मेल्ट हो जाएगा फिर इसमें ऐड कर देंगे हम ये अपना होममेड मूंग दाल हलवे का प्रीमिक्स। तो मैंने यहाँ पे एक कप के नाप से दो कप लिया है और ये देखिए एक कप बच गया, इसको हम बाद में यूज़ कर लेंगे, जब बनाना होगा बना लेंगे, नहीं तो स्टोर कर लेंगे। अभी को धीमी धीमी आंच पे हमें क्या करना है, इसको चार से पाँच मिनट के लिए भूनना है ताकि जो हमने चीनी ऐड की वो कैरेमल सी हो जाए। इससे हलवे कलर काफ़ी अच्छा आएगा और साथ ही साथ मिल्क पाउडर भूनेगा, नट्स भूनेंगे, उससे जो अच्छा सा फ्लेवर आने वाला है वो जब खाएँ तो खाते रह जाएंगे, बहुत टेस्टी लगता है।
हलवे को बनाने के लिए मैंने घी यूज़ किया, देसी घी। वैसे आप चाहें इसको रिफाइंड ऑयल में बना सकते हैं या चाहें तो वनस्पति घी भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें भी आपको हलवा अच्छा लगे। बहुत से लोग घी नहीं पसंद करते हैं तो वो रिफाइंड ऑयल भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जो हलवा है वो अच्छे से भुन रहा है मीडियम फ्लेम पे। जब तक हलवा भुन रहा है, हलवे को पकाने के लिए हम पहले पानी को गर्म कर लेते हैं। तो रखेंगे गैस पे पैन, इसमें ऐड कर देंगे सेम कप के नाप से ढाई कप पानी। दो कप प्रीमिक्स लिया है तो पानी थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे क्योंकि मैंने यहाँ पे कच्ची दाल का यूज़ किया है, मूंग दाल पानी में सोख नहीं किया है तो पानी थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो आप चाहें पानी जगह पे दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा गैस को बंद कर देंगे। अब चलते हैं हलवे को देख लेते हैं। तो ये देखिए लगभग तीन चार मिनट के लिए मैंने देखिए हलवे को अच्छे से भूना है, कलर चेंज हो गया है, काफ़ी अच्छी महक आ रही है। सिर्फ तीन से चार मिनट में जो हलवा है हमारा प्रीमिक्स वो अच्छे से भुन गया है। बस तीन से चार मिनट भूनने के बाद में गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अभी देखिए जो गरम गरम पानी ना डाल देंगे, लेकिन सारा नहीं डालेंगे, पहले एक कप डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे ताकि कोई लम्स में गांठें ना पड़े। और यहाँ पे देखिए जो पानी है हलवे में अच्छे से मिक्स हो गया है। अब जो बचा हुआ डेढ़ कप पानी है ना वो डाल देंगे। और यहाँ पे जो सारा पानी हलवे के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए मिक्स हो गया है ना। अब इसको हमें भूनना है, लेकिन हम क्या करेंगे, हलवे को ढक के भूनेंगे। उससे क्या होगा, जो हमने कच्ची दाल यूज़ की है वो फूल जाएगी और घी बहुत अच्छे से सेपरेट हो जाएगा। लेकिन छोड़ना नहीं है, एक एक मिनट के गैप में क्या करना है, इसको हमें खोल के चलाते रहना है ताकि हलवा हमारा तले चिपक के जल ना जाए। ये देखिए जो हमने केसर के धागे ऐड किए थे इससे कितना अच्छा कलर आना शुरू हो गया है। मिला दिया है, फिर से कवर कर देंगे और ऐसे एक एक मिनट के गैप में इसको हम चलाते रहेंगे जब तक हलवा जो हमारा वो घी को सेपरेट ना कर दे। और यहाँ पे देखिए जब घी अच्छे से सेपरेट हो जाएगा साइड से और हलवे के अंदर चिपचिपा जो पन होता है पानी वाला वो ख़त्म हो जाएगा, समझ जाइए हलवा बनके तैयार हो गया है। और ये देखिए लगभग चार से पाँच मिनट के लिए मैंने हलवे को पानी के साथ में पकाया था, भूना था, ढक के पकाया था। और ये देखिए जब घी अच्छे से सेपरेट हो जाएगा, हलवा एकदम चिपचिपा नहीं रहेगा, मतलब रसीला रहेगा लेकिन कलछी पे चिपकेगा नहीं, एकदम ड्राई सा रहेगा। चिपचिपापन रहेगा तो खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा हलवा है वो एकदम अच्छे से बन गया है, रसीला है, जूसी है, लेकिन चिपचिपापन नहीं उसके अंदर, मतलब पानी अच्छे से सोख कर लिया है। ये देखिए एकदम रसीला सा बना हुआ है। तो जब भी आपको मूंग दाल का हलवा खाने का मन करे, फटाफट instant moong dal हलवे की प्रीमिक्स से बनाइए, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए, बहुत बहुत टेस्टी बनता है। इसको सर्व कर लेते हैं। अब सर्दी का मौसम आ चुका है, ऐसे में घर पे आपने मूंग दाल का हलवा नहीं बनाया तो क्या बनाया, लेकिन टाइम नहीं है, कैसे बनाए, बाजार से ले आए, ये सोच रहे हैं, तो आज की रेसिपी ट्राई करना बिल्कुल ना भूलिएगा। इतनी आसान, इतनी मज़ेदार बनती है, जो खाएगा आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। तो ये लीजिए तैयार हमारा झटपट से बनने वाला बहुत बहुत मज़ेदार, मुंह में जाके घुल जाने वाला instant moong dal का हलवा, जिसको मैंने बनाया है।
होममेड प्रीमिक्स के साथ में, जो कि बहुत ही मज़े का बना है। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि इस तरह की यूनिक रेसिपी आपके साथ में शेयर करती रहूँ। तब तक के लिए thank you, take care and bye bye. आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.